Hello everyone, welcome to our channel let's learn physics. तो आज का हमारा होने वाला है लेक्चर 9 और उसके अंदर डिस्कस करेंगे radial velocity, tangential velocity, radial acceleration and tangential acceleration. जो प्रीवियस लेक्चर करवाया था लेक्चर 8, उसके अंदर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन डिस्कस किया था। उसके अंदर जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन आया था वो भी यहाँ देखेंगे कि कैसे आया था। मैंने बताया था क्योंकि रेडियल टेंजेंशियल वेलोसिटी एक्सेलरेशन करेंगे तब ये कंसेप्ट आएगा। तो अपन को क्या करना है, सबसे पहले रेडियल और टेंजेंशियल इनको समझना है कि ये होते क्या है और कैसे कहां से आए। तो अपने पास XY system था, कोऑर्डिनेट सिस्टम अपना XY था। अपन को किस में कन्वर्ट करना है, उसे आर थीटा में, पोलर कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट करना है, रेडियल और टेंजेंशियल पार्ट में। तो आप क्या करोगे, एक को कोई भी पॉइंट ले लिया, कोई ऑब्जेक्ट है मान लो, इसका मास m है और ये पॉइंट XY coordinate में है, तो इसको आप XY लिखोगे। इसकी इस ओरिजिन से डिस्टेंस को मैं r ले लेता हूं और ये जो x axis से एंगल बना रहा है ये कितना है, थीटा। तो मुझे क्या करना है, इस XY coordinates की जगह इस पार्टिकल की पोजीशन को किस में लिखना है, आर थीटा में, ठीक है, इस आर थीटा कोऑर्डिनेट के अंदर। अब ये जो पार्टिकल है, मान लो कोई भी एक बर्ड टाइप है, ये फ्लाई कर रही है। अब ये इसका रेडियल पार्ट यानी कि ये रेडियस भी इंक्रीज हो सकती है, इसकी डिक्रीज भी हो सकती है, और थीटा इंक्रीज और डिक्रीज भी हो सकता है। टू डायमेंशन के अंदर है, इसी प्लेन के अंदर मोशन करेगा। तो फ्लाई हो सकता है, बर्ड इधर चला जाए, इधर चला जाए, वापस आ जाए, थीटा भी चेंज होगा और रेडियस भी चेंज होगा, मतलब रेडियल पार्ट भी होगा, टेंजेंशियल पार्ट भी होगा। अब रेडियल पार्ट किसके अलोंग होता है और टेंजेंशियल पार्ट किसके अलोंग होता है, देखो रेडियस के अलोंग जो वेक्टर होगा उसको अपने क्या कहेंगे, आर कैप. रेडियस के अलोंग जो होगा वो आर कैप यूनिट वेक्टर, ठीक है, और ये थीटा है। अब अगर ये पार्टिकल यहां पहुंच गया तो थीटा इसका ये हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो थीटा की डायरेक्शन क्या है, थीटा ऐसे इंक्रीज हो रहा है, यानी कि थीटा जो है उसकी डायरेक्शन यूं है, थीटा का थीटा एक्स एक्सिस से मेजर कर रहे हैं, पॉजिटिव यहाँ पे है तो ये थीटा है, और बढ़ा दिया थीटा बढ़ जाएगा। तो जो थीटा की कैप की डायरेक्शन है वो इस डायरेक्शन में है। तो इस पार्ट को बोलते हैं रेडियल और इस पार्ट को बोलते हैं टेंजेंशियल। इसको टेंजेंशियल इसीलिए बोलते हैं क्योंकि देखो मान लो ये सर्कल पे है, ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे ओरिजिन है, ये सिचुएशन देखो, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है। तो ये जो अपना पार्ट होगा वो तो रेडियल पार्ट होगा, और इस पॉइंट के जो टेंजेंशियल होगा, इस पॉइंट के टेंजेंशियल होगा वो इसका थीटा कैप का पार्ट होगा। कल अपन ने देखा भी था टेंजेंशियल जो वेलोसिटी ली थी, यानी कि जो वेलोसिटी ली थी वो अपनों ने कहा था कि जो सर्कल है हमेशा उस पॉइंट के टेंजेंट पर रहेगी। यहाँ है तो वेलोसिटी इधर है, यहाँ है तो वेलोसिटी इधर है, टेंजेंशियल रहेगी। तो वो टेंजेंशियल यही चीज थी थीटा कैप की डायरेक्शन के अंदर। अब अपन ने स्पेसिफाई कर दिया थीटा कैप और आर कैप। अब अपन को एक्सप्रेशन निकालना है इस रेडियल वेलोसिटी का, टेंजेंशियल का, फिर उससे निकालेंगे एक्सेलरेशन। तो उसके लिए देखो आपको क्या करना होगा, इस रेडियल पार्ट का और इस थीटा कैप का एक्स वाई कोऑर्डिनेट में कंपोनेंट देखना होगा कितना है। देखो ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, ठीक है, ये थीटा है, ये परपेंडिकुलर है तो ये 90 माइनस थीटा होगा। अब ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर है, आर कैप और थीटा कैप, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा है, तो ये कितना है थीटा, ठीक है। एंगल समझ आ गए होंगे कि ये थीटा कैसे है और ये परपेंडिकुलर तो ये 90 माइनस थीटा और आर कैप थीटा कैप आपस में परपेंडिकुलर है तो 90 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा आ गया। अब आर कैप का और थीटा कैप का एक्स में और वाई में कंपोनेंट्स देखो। आर कैप का मैग्नीट्यूड 1 क्योंकि यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड 1 होता है। थीटा कैप यूनिट वेक्टर है, इसका मैग्नीट्यूड कितना है 1। जैसे कि एक्स वाई जेड के अंदर अपन क्या लिखते हैं, I cap, j cap, k cap. Similarly r theta के अंदर अपने लिखते हैं r cap theta cap. Three dimension में जाएंगे r cap theta cap phi cap. तो ये क्या है, उसके कोऑर्डिनेट एक्सिस चेंज हो चुके हैं और अपना ये जो r cap theta cap phi cap है ये यूनिट वेक्टर्स हैं, इनका मैग्नीट्यूड कितना होता है 1। तो अब क्या लिखोगे, आर कैप का कोस थीटा वाला कंपोनेंट, are इधर है ये थीटा है, तो कोस थीटा वाला component along x axis along i cap, और आर का साइन थीटा वाला कंपोनेंट, साइन थीटा वाला कंपोनेंट जे कैप में। आर कैप 1 है तो इसको क्या लिखोगे, cos theta i cap plus sine theta j cap. ये आ गया आपका r cap in i cap j cap x y coordinate के अंदर। अब सिमिलरली थीटा कैप देख लो, थीटा कैप इधर लिख लेते हैं, थीटा कैप का इधर कंपोनेंट थीटा की एंगल में ही, तो वो कितना होगा cos theta, theta cap cos theta, इसका इधर की तरफ जिधर एंगल है उधर की तरफ तो कोस थीटा, और ये डायरेक्शन कौन सी है j cap, plus theta cap का अब इधर की तरफ, थीटा का इधर निकाल लिया, अब थीटा का इधर निकालेंगे तो ये आएगा थीटा का sine theta, theta cap sine theta, लेकिन डायरेक्शन किधर की होगी, इधर की तरफ, इधर की तरफ, ये क्या है माइनस आई कैप। तो ये मैंने आर कैप भी लिख लिया और यहां मैंने थीटा कैप भी लिख लिया।
बीच में लाइट चली गई थी गाइस। तो यहाँ पे अपन ने आर कैप लिख लिया कैसे, और थीटा कैप लिख लिया। थीटा कैप, अब ये थीटा कैप कितना है, 1 यूनिट वेक्टर है, तो ये थीटा कैप कितना आ रहा है, cos theta j cap plus minus आएगा ना, minus sine theta i cap. तो अब अपन ने आर और थीटा को इन एक्स वाई कोऑर्डिनेट के अंदर लिख लिया। अब अपन को क्या निकालना है, वेलोसिटी। वेलोसिटी क्या होगा, d r vector by d t vector. अपन को पता है आर कैप किसके इक्वल होता है, आर कैप होता है आर का vector divided by r vector का मैग्नीट्यूड। तो आर वेक्टर कितना आएगा, d by d t of this r cap and this r का मैग्नीट्यूड। Are के मैग्नीट्यूड को मैं यूं लिख लेता हूं, इस पे लगेगा फर्स्ट सेकंड, क्योंकि ये भी आर का फंक्शन और वो भी आर का फंक्शन होगा। तो वेलोसिटी कितनी आएगी, एक बार इसका करते हैं, d r cap by d t, इसके साथ मल्टीप्लाई होगा आर का magnitude plus r cap as it is, फिर d r by d t, d by d t of this r vector, r vector का मैग्नीट्यूड। अब आपने को क्या निकालना है, d r cap by d t, यानी कि इस आर कैप का dt के साथ अपन को डिफरेंशिएशन करना है। तो d r cap by d t कितना आएगा, इसका differentiation with respect to time, तो कोस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा और थीटा का करोगे d theta by d t, क्योंकि टाइम के साथ करना ना, i cap plus sine theta का करोगे कोस थीटा, फिर थीटा का करोगे d theta by d t in j cap direction. तो आपने d r cap by d t cap निकाल लिया। अब इसकी वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट कर दो, कितना आएगा, d r cap by d t, ये रहा आर का वेक्टर, यानी कि ये आर का मैग्नीट्यूड है, और उसके बाद इधर है आपका r cap d r by d t. यहां देखो d theta by d t common ले लो, d theta by d t common ले लो, कितना आ रहा है, minus sine theta i cap plus cos theta j cap. ये मैंने इसलिए लिया, देखो ये रहा minus sine theta i cap plus cos theta j cap, ये किसके इक्वल है, थीटा कैप के, यानी कि जो अपना d r by d t है वो किसके इक्वल आ गया, d theta by d t, और ये है थीटा कैप। अपना ये बन गया d r cap by d t. तो d r cap by d t की वैल्यू मैं ये सब्स्टिट्यूट कर रहा हूं, ये अपना थीटा डॉट, ये थीटा कैप, यानी कि आर का मैग्नीट्यूड थीटा डॉट theta cap plus ये आर का कैप है, आर के कैप को एज it is पड़े रहने तो मैंने डायरेक्शन को बता रहा है, ये dr by dt है, यानी कि आर के मैग्नीट्यूड का डिफरेंशिएशन, उसको मैं लिख लेता हूं आर डॉट। तो मेरा वेलोसिटी कितना बन गया, r dot in r cap direction plus r theta dot in theta cap direction, जहां पे ये जो आर है वो मैग्नीट्यूड है, ये देखो यहाँ को उसका मैग्नीट्यूड है और ये उस मैग्नीट्यूड का डिफरेंशिएशन है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो ये अपनी है रेडियल वेलोसिटी, क्योंकि ये रेडियल पार्ट है आर कैप के अंदर, और ये अपना थीटा कैप के अंदर, यानी कि ये टेंजेंशियल वेलोसिटी है, ये रेडियल वेलोसिटी है, यही तो डायरेक्शन है आर कैप थीटा कैप, ये टेंजेंशियल पार्ट आ गया। तो वेलोसिटी तो अपन ने निकाल ली रेडियल पार्ट के अंदर भी और टेंजेंशियल पार्ट के अंदर भी। अब अपन को क्या निकालना है, एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन निकालने के लिए अपने को क्या करना होगा, इस वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन करना होगा dv by dt। वो करेंगे तो उसके बाद एक्सेलरेशन के भी दो पोर्शन आएंगे, रेडियल और टेंजेंशियल। तो अब वो ट्राई करते हैं कैसे आएगा। इसको यहां पड़े रहने देते हैं क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी अपने को। डायग्राम को हटा देते हैं, डायग्राम अब कोई जरूरी नहीं है। देखो जैसे जैसे जरूरत होगी अपने यूज करते जाएंगे। अब क्या करना है, एक्सेलरेशन निकालने के लिए इसका डिफरेंशिएशन करना है, यानी कि dv by dt करना है। तो ये जो पोर्शन है अपना, ये बेसिक से थोड़ा आगे आ गया, यानी कि अपने एडवांस लेवल पे आ चुके हैं, यानी कि ग्रेजुएशन लेवल के अंदर ये टॉपिक आता है जो आपका रेडियल वेलोसिटी है, टेंजेंशियल वेलोसिटी है, और इस पे जो क्वेश्चंस हैं वो आते भी हैं, जो अपने JRF के अंदर भी आते हैं। तो ये इस टॉपिक को करना जरूरी था और इस टॉपिक से अपन को समझ में आएगा जाएगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो आया था अपन ने लिया था वो अलोंग the radius centre के टुवर्ड्स था, वो कैसे था। अभी निकालेंगे रेडियल और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, तब देखते हैं dv by dt। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम करो, dv by dt, dv by dt। ये इतना यहाँ पे विजिबल है क्या, थोड़ा सा चलो नीचे लिख लेते हैं। ये अपन क्या कर रहे हैं, वेलोसिटी का differentiation with respect to time. तो क्या करेंगे, r dot r cap, r dot का करेंगे, फर्स्ट सेकंड लगाओ, इधर इसको फर्स्ट ले लो, इसको सेकंड ले लो। तो आर डॉट का करोगे d r dot by d t, यहां r cap as it is, r cap as it is. फिर क्या करोगे, r dot as it is, r dot as it is, फिर करोगे d r cap by d t, दिख रहा है थोड़ा सा, मेरे को लगता है ये अपन को नीचे लिखना पड़ेगा तभी विजिबल होगा। यहां लिख देते हैं फर्स्ट सेकंड, फर्स्ट का करो आर डॉट का करोगे with respect to time r double dot, r dot का करोगे r double dot, r cap as it is plus r dot as it is, r cap का करोगे d r cap by d t plus. अब थीटा में देख लो, यहां तीन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, फर्स्ट का करो पहले, आर का करोगे with respect to time r dot theta dot theta cap, ठीक है, थीटा डॉट थीटा कैप पड़ा है। फिर r as it is, theta dot का करोगे, थीटा डॉट का करोगे theta double dot plus theta cap plus plus. अब first second as it is, r as it is, theta dot as it is, theta cap का करेंगे d theta cap by d t। तो ये पूरा एक्सप्रेशन आ गया अपना एक्सेलरेशन का। अब इसको सोल्व करना है, ये अपना एक्सेलरेशन का एक्सप्रेशन आएगा, आर कैप के अंदर जो आएंगे उसको अलग कर देंगे, थीटा कैप में जो आएगा उसको अलग कर देंगे। अब अपन को दो वैल्यूज चाहिए, d r cap by d t की और d theta cap by d t की। D r cap by d t की वैल्यू तो ये रही, डी ये कितना है d r cap by d t, इसकी वैल्यू कितनी है थीटा डॉट थीटा कैप। अब अपन को d theta cap by d t और निकालना है, डी थीटा कैप ये रहा, इसका डिफरेंशिएशन और करना है, इसका डिफरेंशिएशन एक बार इधर कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या वैल्यू आएगी। D theta cap by d t, time के साथ डेरिवेटिव कोस थीटा का करोगे माइनस साइन थीटा और थीटा का करोगे d theta by d t j cap, ठीक है, प्लस यहाँ पे माइनस है, माइनस माइनस साइन थीटा का करोगे कोस थीटा, थीटा का करोगे d theta by d t और ये आपका आई कैप। तो क्या कॉमन आ रहा है, मैं करता हूं d theta by d t common ले लेता हूं, यानी कि थीटा डॉट कॉमन आ रहा है, माइनस कॉमन ले लेता हूं, sine theta j cap plus cos theta i cap, और ये अपना क्या था आई कैप, ये अपना आर कैप था, ये अपना कितना था r cap minus theta dot r cap. जब अपन ने डायग्राम बनाया था कोस थीटा का कंपोनेंट are का कोस थीटा में आई कैप आया था और जे साइन थीटा वाला जे कैप आया था, तो ये अपना आर कैप है। तो d theta by d t की वैल्यू भी आ गई, d r by d t की वैल्यू भी आ गई। अब सब्स्टिट्यूट कर दो, r double dot r cap plus r dot, इसकी वैल्यू कितनी है theta dot theta cap, plus r dot theta dot theta cap plus r theta double dot theta cap plus r theta dot d theta cap by d t की वैल्यू कितनी है, minus minus theta dot r cap. अब क्या करो, आर कैप वाले एक साथ कर लो और थीटा कैप वाले एक साथ कर लो। आर कैप वाला ये रहा, आर कैप वाला ये रहा, तो आर कैप में कितना आ रहा है आर डबल डॉट माइनस ये कितना आ रहा है r theta dot square, theta dot square plus, अब थीटा कैप वाले अलग कर लो, थीटा कैप में ये रहा ये रहा, देखो r dot theta dot r dot theta cap, यानी कि 2 r dot theta dot plus, अब एक टर्म और रहेगी थीटा कैप की, देखो वो कौन सी है, आर थीटा डबल डॉट, ठीक है, आर थीटा डबल डॉट, ये रही इसकी एक और टर्म। तो अपने सारी टर्म्स आ गई, आर कैप की ये आ गई और थीटा कैप की ये ट्वाइस ऐड हो गया और ये आर थीटा डबल डॉट। तो अब जो रेडियल पार्ट है वो ये रहा, यानी कि जो एक्सेलरेशन का रेडियल पार्ट है वो क्या है, ये रहा। एक्सेलरेशन इन रेडियल डायरेक्शन वो है r double dot minus r theta dot square, और जो टेंजेंशियल पार्ट है वो ये रहा r theta double dot plus 2 r dot theta dot, ये आया। अब यहीं से ही अपने सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन वाला निकाल के देखते हैं। सर्कल दिया हुआ था अपन को, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन था। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के अंदर क्या था, वेलोसिटी जो थी उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही थी, लेकिन जो कांस्टेंट था वो क्या, मैग्नीट्यूड, जो उसका मैग्नीट्यूड था वो कांस्टेंट था, और ये उसकी रेडियस थी, इसमें मूव कर रहा था तो यही मूव करेगा सरफेस पे, इसका मतलब आर डॉट जीरो था, आर डॉट जीरो था मतलब आर डबल डॉट जीरो था। Theta cap theta dot change हो रहा था, थीटा डॉट मान लो वो कांस्टेंट जा रहा था, तो थीटा डॉट मान लेता हूं मैं ओमेगा था, तो यहां देखो टेंजेंशियल पार्ट है वो थीटा डबल डॉट ये कांस्टेंट है, तो थीटा डबल डॉट क्या आ जाएगा जीरो, ये एंगुलर वेलोसिटी है जिसके साथ वो रोटेट कर रहा है, तो वो तो थीटा डॉट ओमेगा है, लेकिन थीटा डबल डॉट जीरो है, थीटा डबल डॉट वाला portion zero plus r dot, r dot zero है क्योंकि वो सरफेस पे मूव कर रहा है, चेंज हो नहीं रहा आर वेक्टर, यानी कि ये जीरो, यानी कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन तो जीरो था अपना यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के केस में। अपन ने तो सिर्फ यही लिया था कि एक्सेलरेशन लग रहा है वो सेंट्रीपिटल है, तो देख लो रेडियल डायरेक्शन के अंदर r double dot zero minus r को आर वेक्टर लिख देंगे, theta dot square, theta dot square कितना है ओमेगा स्क्वायर, तो यही तो लिया था रेडियल अपना जो एक्सेलरेशन था centripetal, minus omega square r minus, तो ये डायरेक्शन बता रहा है कि ये टुवर्ड्स the origin लगेगा, ये ओरिजिन है, ये पॉजिटिव are है, ये नेगेटिव are है, तो towards the origin minus sign ये शो कर रहा है। और ओमेगा स्क्वायर अपन को पता है v जो होता है ओमेगा are होता है, तो ओमेगा कितना आएगा v by are. तो यहाँ इसको आप क्या लिख सकते हो, minus r v square by r square, यानी कि minus v square by r. तो ये अपना जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन था उसका एक्सप्रेशन आ गया। तो अपन ने radial velocity, tangential velocity, radial acceleration और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, इन सब का एक्सप्रेशन फाइंड आउट कर लिया है। और ये अपन को बहुत हेल्प करेगा सेंट्रल फोर्सेस के अंदर भी, क्योंकि जो वेलोसिटी का एक्सप्रेशन है जब काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे तब हेल्प करेगा। तो एक बार देख लो चारों फॉर्मूले, ये तो आपके हैं एक्सेलरेशन के, और यहां लिख लेते हैं वेलोसिटी के। वेलोसिटी क्या थी, r dot r cap plus r theta dot theta cap. Radial part, tangential part. Radial part ये रहा, यानी कि v of r लिखेंगे तो r dot, और v of theta लिखेंगे या टेंजेंशियल पार्ट लिखेंगे vt, तो वो कितना है r theta dot. तो ये चार फॉर्मूले आ गए, इन चारों फॉर्मूलों को याद रखो, कमिट टू मेमोरी CTM, इसको याद रखना क्योंकि ये हेल्प करेगा आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। और इसी की हेल्प से जो काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे अपन half m v square central force के अंदर, तो half m v square, v square क्या आएगा r dot r cap plus r theta dot theta cap. तो इसका मल्टीप्लाई करोगे v के साथ तो r dot square plus r square theta dot square. कईयों ने ये पढ़ी भी होगी सेंट्रल फोर्स के अंदर, तो वहां से ये डिस्कशन होगा। अब इस पे बेसिक बेसिक थोड़े से क्वेश्चन देखते हैं जो एग्जाम के अंदर भी पूछे हुए हैं। I hope आपको ये चारों फॉर्मूले याद हो गए होंगे। आर डॉट रेडियल के लिए और ये r theta dot radial, r double dot minus r theta dot square, tangential r theta double dot plus 2 r dot theta dot. अब क्वेश्चन ट्राई करते हैं। देखो मान लो आपको कोई पार्टिकल दिया हुआ है जिसका मास 2 kg है, आर डॉट आपको दिया हुआ है 4 metre per second, theta dot आपको दिया हुआ है 2 रेडियन पर सेकेंड, और आर कह रहा है 3 मीटर है, 3 मीटर। तो वो बोल रहा है आपको वेलोसिटी निकालने को कि उसकी स्पीड कितनी होगी। ठीक है, मैग्नीट्यूड हो गया वेलोसिटी का। तो अपन को क्या करना है, रेडियल पार्ट भी लिखना पड़ेगा, टेंजेंशियल पार्ट भी लिखना पड़ेगा, यानी कि r dot r cap plus r theta dot theta cap. R dot कितना दिया हुआ है, at r equal to 3, at r equal to 3 एक पॉइंट दे रखा है जिसपे वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड निकालना है, यानी कि स्पीड निकालनी है। तो r dot ये रहा 4, ये आपका आर कैप प्लस are कितना है 3 मीटर, थीटा डॉट कितना दिया हुआ है 2 थीटा कैप। तो आपको क्या निकालना है, इसका मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड निकालोगे तो क्या करोगे, 4 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर, तो ये आ गया 36 प्लस 16 52 का रूट। तो ये आपकी स्पीड आ गई metre per second at r equal to 3 when theta dot is 2 radian per second and r dot is 4 metre per second. तो ये इसका एक न्यूमेरिकल बेसिक क्वेश्चन है। अब इसके बाद देखते हैं जो अपन ने यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का केस किया था उसके लिए। देखो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के अंदर एक पार्टिकल आपको दिया हुआ है कि वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के अंदर मूव कर रहा है, रेडियस are है, यहां जो वेलोसिटी होगी उसके टेंजेंशियल होगी हर पॉइंट पे, और ये घूम रहा है particle about this axis omega, यानी कि एंगुलर वेलोसिटी थीटा कैप कितना दिया हुआ, थीटा डॉट कितना दिया हुआ आपको ओमेगा। तो वो पूछ रहा है rate of change of acceleration कितना होगा, rate of change of acceleration कितना होगा। तो एक्सेलरेशन लिखने के लिए आपको रेडियल पार्ट भी लिखना होगा और टेंजेंशियल पार्ट भी लिखना होगा, फिर उसके बाद जो भी एक्सप्रेशन आएगा उसको डेरिवेटिव करना होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम, और फिर आपके पास एक्सप्रेशन आ जाएगा rate of change of acceleration. तो उसके लिए एक्सेलरेशन के दो पार्ट होंगे, radial r double dot minus r theta dot square, ये तो रेडियल पार्ट आ गया, plus tangential part 2 r dot theta dot plus r theta double dot. तो अपन को r dot theta dot इन सब की वैल्यू निकालनी है। अपन को क्या दिया हुआ है, पार्टिकल जो है वो घूम रहा है एक सर्कल पे एक यूनिफॉर्म स्पीड के साथ, यूनिफॉर्म स्पीड के साथ घूम रहा है, आर इसका चेंज हो नहीं रहा, इसी पॉइंट पे मूव कर रहा है। देखो ये ओरिजिन है, इससे ये डिस्टेंस are है, तो ये किसी भी पॉइंट पे चले जाए आर ही रहेगी, तो आर डॉट जीरो है, आर डबल डॉट भी जीरो है। थीटा डॉट, थीटा डॉट क्या है, एंगुलर वेलोसिटी जो कि किसके इक्वल है, ओमेगा के, और यहां से, और ये कांस्टेंट है, तो थीटा डबल डॉट क्या होगा, जीरो। तो अब अपने पास सारी वैल्यूज आ गई, r dot r double dot theta dot theta double dot. तो यहां रखो तो आंसर आ जाएगा। आर डबल डॉट कितना है, जीरो, माइनस are कितना है, कैपिटल आर जो उसकी रेडियस है, theta dot square, theta dot square कितना है, ओमेगा स्क्वायर, ये आपका आर कैप के अंदर, plus r dot zero plus r theta double dot, theta double dot भी जीरो, यानी कि जो टेंजेंशियल पार्ट है वो तो पूरा ही जीरो है, यानी कि जो आपका एक्सेलरेशन आ गया वो minus r omega square r cap. अब आपको क्या करना है, ये तो आया एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन का differentiation with respect to time, यानी कि इसका डिफरेंशिएशन ए का differentiation with respect to time, तो आर तो कांस्टेंट है, पता लगी क्या, तो ये as it is, omega constant है, ये भी as it is, d r cap by d t यानी कि आर कैप का होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम। और अभी अपन ने d r cap by d t निकाला था, वो कितना था, theta dot theta cap minus r omega square theta dot theta cap, यानी कि जो rate of change of acceleration है वो टेंजेंशियल डायरेक्शन के अंदर है, रेडियल के अंदर नहीं है। देखो इसके अंदर थीटा कैप का आ रहा है, इसका मतलब रेडियल पार्ट कहीं इसमें है नहीं। अब थीटा डॉट कितना है, ओमेगा, तो ये आ गया minus r omega cube d A by d t, यानी कि rate of change of acceleration with respect to time when the particle is moving in a uniform circle of radius r with constant angular velocity omega. तो ये rate of change of acceleration है। इसको आप वेलोसिटी के टर्म्स में भी लिख सकते हो। ये एंगुलर वेलोसिटी है, लीनियर वेलोसिटी क्या होती है, ये मान लो इधर पॉइंट था, ये इधर पॉइंट था, डेल थीटा एंगल कवर हुआ है इन dt time, are का कितनी है ds, तो ds किसके इक्वल होता है, r d theta. इसको टाइम से डिवाइड कर दोगे आप dt time से, तो ये आपकी बन जाएगी वेलोसिटी, ये r और ये एंगुलर वेलोसिटी। तो v किसके इक्वल है, r omega के। ओमेगा कितना है, v by r। एक एक्सप्रेशन तो ये आ गया अपने पास। दूसरा एक्सप्रेशन क्या हो सकता है, और dA by dt is equal to minus r, omega की जगह क्या लिख दो, v by are, तो v cube by r cube, तो माइनस ये आ गया v cube by r square. तो वो आपसे ये डिपेंडेंसी भी पूछ सकता है ऑप्शन देके कि rate of change of acceleration depends upon which power of angular velocity, तो किस पे डिपेंड कर रहा है, आर क्यूब पे। या फिर rate of change of acceleration depends on what power of linear speed, it is directly proportional to cube. तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा लीनियर वेलोसिटी का कंसेप्ट। इस पे और भी क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस कर लेंगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि मैंने radial velocity, tangential velocity, radial acceleration, transverse acceleration पे आपके लिए तैयार किए हैं। तो ट्राई करो खुद से, अगर सोल्व नहीं हो पा रहे हैं तो उसके बाद इसका सोल्यूशन देखना। तो देखो क्या दिया हुआ है फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको, equation of the path of the particle, r किसके इक्वल है, e की पावर 5/12 थीटा। हमें क्या दिया हुआ है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जो कि इक्वल है 13t के। क्या निकालना है, आर डॉट, यानी कि रेडियल वेलोसिटी निकालनी है। तो क्या करोगे, वेलोसिटी का फॉर्मूला आपको पता है, वेलोसिटी का formula r dot r cap plus r theta dot theta cap, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला आ गया। इसका मैग्नीट्यूड लिखोगे तो क्या लिखोगे, आर डॉट का square plus r theta dot का स्क्वायर, ये इसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होगा। इसका मैग्नीट्यूड कितना है 13t, यानी कि 13t का स्क्वायर, ये अपन लिख दिया 13t का स्क्वायर। अब क्या निकालना है, आर डॉट। उसके लिए हमें क्या चाहिए, थीटा डॉट को गायब करना है। थीटा डॉट को गायब कैसे करेंगे, आर किसके इक्वल है, आर इक्वल है ई की पावर 5/12 थीटा। तो मैं क्या करता हूँ, आर डॉट निकाल लेता हूँ, आर का डॉट करता हूँ, ई की पावर का ई की पावर 5/12 थीटा और 5/12 एज it is theta का करूंगा थीटा डॉट। तो मुझे क्या करना है, थीटा डॉट की वैल्यू गायब करनी है। तो आर डॉट कितना आ गया, देखो ये ई की पावर, ये तो वापस आर बन गया, आर 5/12 किसके इक्वल आ गया, थीटा डॉट के। तो थीटा डॉट की वैल्यू कितनी आ गई, 12/5r r dot, ये आ गई थीटा डॉट की, 12 r dot divided by 5r। तो इस थीटा डॉट की वैल्यू यहां रख दो, आर डॉट की वैल्यू आ जाएगी। तो ये आर डॉट का square plus r square r into theta dot, theta dot की वैल्यू लिखो 12 r dot divided by 5r इसका स्क्वायर is equal to ये कितना आएगा 169 t square. ठीक है, अब देखो ये आर से आर कैंसिल हो गया, आर डॉट का स्क्वायर कॉमन आ गया दोनों में ही, 1 प्लस यहां क्या आएगा 12 का स्क्वायर बाई 5 का स्क्वायर, यानी कि 144 by 25 is equal to 169 t square. तो अब आगे इसको सोल्व करोगे कितना आएगा, एलसीएम आ गया 25, 25 plus 144 169 is equal to 169 t square. ये आ गया आपका आर डॉट का स्क्वायर। तो 169 से 169 कैंसिल हो गया, तो आर डॉट का स्क्वायर कितना आ गया 25 टी स्क्वायर। तो आर डॉट कितना आ गया आपके पास 5t, यानी कि जो रेडियल वेलोसिटी है वो कितनी है 5t। यही आपको वो थीटा डॉट पूछ लेता है, तो आप क्या करो, इस 5t की वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट कर दो, थीटा डॉट आ जाएगा। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन था, I hope आपने कर लिया होगा, आपको समझ आ गया होगा अच्छे से। अगर फिर कोई दिक्कत आ रही है तो एक बार देख लो इसको। तो अब सेकंड क्वेश्चन ट्राई करो। सेकंड क्वेश्चन के अंदर क्या करना है आपको, थीटा दिया हुआ है ओमेगा टी, are दिया हुआ है R0 ई की पावर माइनस ओमेगा टी। क्या बोल रहा है, आर डॉट निकालो, रेडियल एक्सेलरेशन निकालो, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन निकालो, और what about L, L for angular momentum. तो मैं ये रब कर रहा हूं यहाँ पे। अब इसको सोल्व करते हैं। तो theta equal to omega t है, यानी कि थीटा डॉट कितना है आपके पास ओमेगा, थीटा डॉट आपके पास कितना आ गया ओमेगा। आर डॉट भी निकाल लेते हैं क्योंकि ये चीज अपने को चाहिए होगी, r dot r theta dot ये सब चाहिए होगा। तो आर डॉट किया, r zero constant as it is, e की पावर माइनस ओमेगा टी का ई की पावर माइनस ओमेगा टी, और माइनस ओमेगा टी का करेंगे तो माइनस ओमेगा। तो अपने पास कितना आ गया आर जीरो, ये तो वापस आर है, ओमेगा माइनस, यानी कि आर डॉट इतना आ गया, थीटा डॉट इतना आ गया। तो आर डॉट की वैल्यू तो निकल गई अपने पास माइनस ओमेगा are. अब क्या निकालना है, ए आर। ए आर कितना होता है, R double dot minus R theta dot का स्क्वायर। तो मेरे को आर डबल डॉट चाहिए तो आर डबल डॉट करता हूं मैं, आर डबल डॉट करूंगा, ये कितना है माइनस ओमेगा तो कांस्टेंट है, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, आर का करूंगा कितना आएगा आर डॉट, और आर डॉट फिर कितना है माइनस are omega, यानी कि आर डबल डॉट कितना आ गया ओमेगा स्क्वायर are. ठीक है, अब मुझे चाहिए थीटा डॉट, थीटा डॉट मेरे पास है तो मैं आर ए आर निकाल लूंगा। आर डबल डॉट रखा omega square R minus R theta dot square कितना है omega square, omega square R omega square R, तो रेडियल एक्सेलरेशन कितना आ गया जीरो। अब मुझे क्या निकालना है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन या ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन, तो वो कितना होता है, वो अपना होता है 2 R dot theta dot plus R theta double dot. अब देखो थीटा डॉट ओमेगा है तो थीटा का डबल डॉट तो जीरो होगा क्योंकि ओमेगा कांस्टेंट है, तो थीटा डबल डॉट जीरो, तो ये चीज तो अपने पास जीरो आ गई। 2 r dot, r dot कितना है माइनस ओमेगा are, और थीटा डॉट कितना है ओमेगा, और ये थीटा डबल डॉट जीरो, तो ट्रांसवर्स एक्सेलरेशन या टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कितना आ गया माइनस 2 ओमेगा स्क्वायर are. तो अपने पास आर डॉट पूछा था वो भी आ गया, ए आर भी आ गया जीरो, और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी आ गया। अगर टेंजेंशियल वेलोसिटी पूछ लेता है r theta dot, theta dot कितना ओमेगा, यानी कि आर ओमेगा टेंजेंशियल वेलोसिटी आ गई। ठीक है, अब what about L, L का क्यों इसमें इंपॉर्टेंस है देखो, सेंट्रल फोर्स में भी हेल्प करेगा ये। L is for angular momentum, angular momentum क्या होगा अपना r cross P, r cross P, P अपना क्या होता है लीनियर मोमेंटम, यानी कि मास टाइम्स वेलोसिटी। मास को मैंने क्या कर दिया बाहर लिख लिया मास, आर क्रॉस we कितना होता है r dot r cap plus r theta dot theta cap, और अपने पास रेडियल ये आर डॉट कितना आया था, आर डॉट आया था अपने पास माइनस ओमेगा are, और theta dot r theta dot कितना आया था आर ओमेगा. ठीक है, थीटा डॉट ओमेगा आएगा तो r theta dot r omega बन गया, और आर डॉट आ गया अपने पास माइनस ओमेगा। तो यहां देखो सब्स्टिट्यूट करके देखो, आर कैप होता है अपने पास आर का वेक्टर डिवाइडेड बाय are का मैग्नीट्यूड, तो आर का वेक्टर कितना हो गया आर का मैग्नीट्यूड टाइम्स are cap, तो यानी कि मैं यहां सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं ये वाला आर का मैग्नीट्यूड आर कैप, सारा आर कैप थीटा कैप में हो गया। क्रॉस करना है मुझे r dot r cap plus r theta dot theta cap, r cap का आर कैप के साथ क्रॉस प्रोडक्ट करूंगा जीरो, आर कैप का थीटा कैप के साथ करूंगा, यहां आर कैप है मान लो, ये थीटा कैप है, r cap theta cap, r cross P, यानी कि ये किधर आएगा ये वाली डायरेक्शन में, यानी कि इसको जेड डायरेक्शन ले लेते हैं एम, ये तो जीरो हो जाएगा, आर का आर के साथ जीरो हो जाएगा, आर का थीटा के साथ आएगा, कितना आएगा आर का मैग्नीट्यूड are theta dot, और जेड कैप के अंदर आएगा कहीं पे, ये अपने पास एंगुलर मोमेंटम आएगा। आर तो आर है, इसको मैं नॉर्मली are लिख लेता हूं, ये आर स्क्वायर हो जाएगा, और थीटा डॉट कितना है ओमेगा, तो एम ओमेगा are square अपने पास एल आर है जेड कैप। अब इसका एंगुलर मोमेंटम आ गया। अब आप इसको डिफरेंशिएट करके देख लो एंगुलर मोमेंटम को। इस एंगुलर मोमेंटम को जब आप डिफरेंशिएट करके देखोगे तब आपको क्या पता लगेगा कि एम तो कांस्टेंट है, ओमेगा कांस्टेंट है, आर जो है वो किसके इक्वल है, R0 ई की पावर माइनस ओमेगा टी, यानी कि वो टाइम पे डिपेंड कर रहा है। जब एंगुलर मोमेंटम को टाइम के साथ डेरिवेटिव करोगे तो जीरो नहीं आएगा, यानी कि जो आपका एंगुलर मोमेंटम है कंजर्व्ड नहीं है इस केस के अंदर। बट जब सेंट्रल फोर्सेस देखेंगे तब आपको पता लगेगा जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो सेंट्रल फोर्स मोशन के अंदर कंजर्व्ड क्वांटिटी होता है। वो कैसे होता है वो भी पता लगेगा। यही रेडियल वेलोसिटी टेंजेंशियल वेलोसिटी की हेल्प से निकालेंगे, तो ये अच्छे से कर लेना। रेडियल वेलोसिटी टेंजेंशियल वेलोसिटी का इसमें कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि एक पार्टिकल XY plane के अंदर मूव कर रहा है, एक पार्टिकल है जो XY plane के अंदर मूव कर रहा है, पार्टिकल की पोजीशन आपको दी हुई है 1 1। इस पॉइंट पे उसकी आपको x component निकालना है वेलोसिटी का, जब आपको वेलोसिटी दी हुई है r cap theta cap के अंदर, यानी कि जो रेडियल वेलोसिटी ट्रांसवर्स वेलोसिटी की हेल्प से आप निकालोगे vx, यानी कि कंपोनेंट वेलोसिटी का x direction में। तो देखो पोलर कोऑर्डिनेट्स है, ये थीटा है, ये r है, ये अपना x है और ये y है। तो x कितना है r cos theta और y कितना है r sin theta. तो अपने को क्या निकालना है vx, vx मतलब dx by dt यानी कि x dot. तो सबसे पहले तो x dot निकाल लेते हैं अपने, x कितना है r cos theta, तो x dot करूंगा पहले फर्स्ट सेकंड, क्योंकि r भी चेंज हो रहा है थीटा भी चेंज हो रहा है, तो r dot cos theta as it is plus r as it is cos theta का करूंगा minus sine theta theta dot. अब इनकी वैल्यूज कहां से आएंगी, ये जो आपको एक्सप्रेशन दिया हुआ है, एक्सप्रेशन क्या दिया हुआ है वेलोसिटी का, वेलोसिटी का एक्सप्रेशन देखो आपको दिया हुआ है 2 r cap, इसको लिख लेता हूं √5 प्लस 1/√5 थीटा कैप। और स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन अपना क्या होता है r dot r cap plus r theta dot theta cap, यानी कि r dot की वैल्यू दी हुई है 2/√5 और r theta dot की वैल्यू कितनी दी हुई है 1/√5। अपन को क्या चाहिए, r dot चाहिए, r dot की वैल्यू तो आ गई, r dot की वैल्यू कितनी है 2/√5 cos theta minus R theta dot की वैल्यू, are theta dot की वैल्यू कितनी है 1/√5, यानी कि ये आ गया 1/√5 साइन थीटा। तो अब मुझे कोस थीटा रखना है, साइन थीटा रखना है, मेरे पास एक्स डॉट आ जाएगा। अब कोस थीटा कहां से निकालोगे, देखो आपको पॉइंट दिया हुआ है एक्स वाई प्लेन के अंदर 1 1, यानी कि इन दोनों को डिवाइड कर देता हूं मैं, r sine theta by r cos theta, इन दोनों को डिवाइड करता हूं, कितना आएगा tan theta y by x, y कितना है 1, x कितना है 1, 1 बाय 1, तो थीटा कितना आ गया पाई बाय 4। जब थीटा पाई बाय 4 होता है तो कोस थीटा की वैल्यू कितनी होती है 1/√2, और साइन थीटा की वैल्यू भी 1/√2। तो ये कितना आ गया, नीचे √10, 2 माइनस 1 1, तो x dot कितना आ गया 1/√10, यानी कि जो कंपोनेंट है x की वेलोसिटी का वो है 1/√10। सिमिलरली आप y dot निकाल सकते हो, r sine theta first second let करके r dot, ये अपने पास पता ही लग गया, थीटा अपने पास पता लग गया, तो वहां से आपका y dot निकल सकता है। तो I hope आपको ये क्वेश्चंस हेल्प करेंगे रेडियल वेलोसिटी, टेंजेंशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का कंसेप्ट समझने के लिए। तो अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करो। Thank you very much guys.